Hi guys, so welcome back to another video. I hope आप सब लोग मस्त और टकाटक होंगे। सो गाइस आज है डेट 27 June, 27 June है गाइस एंड आज भी अपडेट आया है। portfolio आज भी ऊपर गया है मेरा, आगे बताऊंगा गाइस वीडियो में कितना ऊपर गया है। आप लोग भी गाइस कमेंट्स में बताओ आप लोग का आज portfolio ऊपर गया है या नीचे। और आज सबसे पहला अपडेट तो गाइस मेरा mutual fund portfolio का दूंगा। बाकी सेकेंड अपडेट गाइस, आज मैं आपसे टॉप फाइव mutual funds के बारे में बात करूंगा स्मॉल कैप, जिन्होंने लास्ट 5 इयर्स में ओवर 35% के ऊपर SIP में रिटर्न्स दिया है। तो वो कौन से फंड्स, टॉप 10 बताऊंगा, टॉप 5 नहीं, टॉप 10 बताऊंगा। तो 10 फंड्स बताऊंगा, अब ये पकड़ के चलिए स्मॉल कैप फंड्स का, जिन्होंने लास्ट 5 इयर्स में 35% के ओवर रिटर्न दिया है। तो पूरी वीडियो एंड तक देखना गाइस, काफ़ी लाइक इन्फॉर्मेटिव रहेगा। बाकी इन्वेस्टमेंट या रिकमेंडेशन के लिए नहीं है गाइस, एजुकेशन पर्पस के लिए है, जो मैं हमेशा वीडियो में बोलता हूँ। इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने लेवल पे और research करो एंड then अपने responsibility पे इन्वेस्टमेंट करो। ओके गाइस, बाकी third update guys, as usual YouTube income मैं बताऊंगा आपको आज का यूट्यूब इनकम कितना हुआ है वन डे, और अब तक जून मंथ का कितना हो चुका है वो भी बताऊंगा। एंड गाइज उसके बाद आपको मैं अपने स्टॉक portfolio का भी अपडेट दूंगा, आज वहाँ पे क्या चल रहा है धूमधड़ाका। और थोड़ा गाइज मैं एंड गाइज आज Upstox में mutual fund में एक फंड और ऐड करने वाला हूं मैं mutual fund में। अभी देखता हूं मैं थर्ड एक और, जैसे इसमें मैंने 3 ऐड किया है उसमें भी और एक ऐड करूंगा mutual fund. गोल्स मेरे अभी फिलहाल वो 3 ही रहेंगे। 1 करोड़ अमाउंट का जो मेरा गोल टच करने का है सबसे पहले mutual fund के थ्रू और स्टॉक के थ्रू सब मिला के, जो भी फर्स्ट गोल मेरा वही है। सेकंड गोल मेरा 20 लैक्स का है, थर्ड गोल मेरा 1,60,000 का है। सो गाइज फिलहाल अभी के लिए मैं एक और फंड ऐड करूंगा, तो वीडियो एंड तक देखना वो कौन सा फंड मैं Upstox में mutual fund में ऐड करूंगा, आगे मैं आपको बताऊंगा। बाकी गाइज अभी बात करें आज का, इसमें क्या अपडेट है mutual fund में। सो गाइज 1376 रुपीज़ के अराउंड आज भी प्लस में आया है। और अब गाइज टोटल रिटर्न हो चुका है ऑल टाइम ज़्यादा, सबसे 34.45% इतना रिटर्न गाइज, लाइक मैं जब से इन्वेस्टमेंट कर रहा हूँ जितना मुझे याद है ये बहुत अच्छा खासा हाईएस्ट रिटर्न दे रहा है अराउंड। बाकी अभी टोटल portfolio वैल्यू देखेंगे गाइस तो 11,05,811 रुपीज़ के अराउंड है टोटल अमाउंट। और XIRR देखेंगे गाइस तो 58.5% के अराउंड है। तो ओवरऑल गाइस सही है, मतलब अभी भी फिलहाल portfolio स्ट्रॉन्ग ही चल रहा है मेरे एक्सपेक्टेशन के हिसाब से, काफ़ी अच्छा ही परफॉर्म कर रहा है। बाकी अभी 4-5 दिन, मतलब 4-5 दिन भी नहीं गाइज, अभी मुश्किल से आज 27 जून है तो आप पकड़ लीजिए 8-9 दिन बचे हैं या 10 दिन, जो भी आप कैलकुलेट कर लेना, अराउंड इतने दिन में मेरा एक साल हो जाएगा। तो अगर ये नेक्स्ट इतने टाइम जो बचे हैं उसमें अगर ये portfolio ना ड्रॉप हो तो 30% के ऊपर अगर रहा रिटर्न तो 1 ईयर में 30% रिटर्न गाइस बहुत अमेजिंग है। मेरे एक्सपेक्टेशन से ये डबल आ जाएगा, because मेरा एक्सपेक्टेशन मिनिमम था 15% कि इतना तो भी आ जाएगा तो सही है। बाकी अभी ये देगा 30% तो बहुत सही है। बाकी देखते हैं 4 जुलाई को होगा एक साल, तो अभी नेक्स्ट मंथ में 4 जुलाई को देखते हैं क्या रिटर्न रहता है, उसमें भी मैं एक आपको अपडेट दूंगा। बाकी अभी बात करें गाइस वन डे का, आज निपॉन ने दिया है 1006 रुपीज़ के अराउंड प्लस में, कोटक स्मॉल कैप ने दिया है 835 रुपीज़ के अराउंड प्लस में, एक्सिस स्मॉल कैप डाउन में गया है नेगेटिव में 465 रुपीज़ के अराउंड। टोटल रिटर्न तो 1376 रुपीज़ के अराउंड है, 0.12% आज वन डे रिटर्न है। बाकी टोटल रिटर्न है 34.45%। बाकी आगे देखेंगे गाइस, जो भी रहेगा अपडेट दूंगा, तो चैनल से बने रहना। बात करते हैं 10 small cap mutual funds offer over 35% SIP return in 5 years। तो कौन से कौन से गाइस वो 10 स्मॉल कैप mutual funds है आगे बताऊंगा। तो सबसे पहले पे गाइस दिखा रहा है quant small cap fund 49.36% XIRR है guys on SIP investment in last 5 years, जो कि अमेजिंग है गाइस। 10,000 की इसमें SIP चलाते तो 19,43,000 रुपीज़ के अराउंड आपका ये अमाउंट टोटल बनता, तो which is amazing. उसके बाद Nippon India small cap fund है, इसमें 41.54% का XIRR है ऑन SIP investment है इन लास्ट 5 इयर्स। इसमें 10 इयर्स, इसमें 10,000 का इन्वेस्टमेंट चलाते तो इन 5 इयर्स इसका दिखाता अमाउंट 16,30,000 रुपीज़ के अराउंड, जो कि अगेन थोड़ा कम है as compare to quant, but overall return XIRR काफ़ी अच्छा है, 41.54% काफ़ी स्ट्रॉन्ग है रिटर्न ये। उसके बाद है गाइस दो fund, HSBC small cap and Franklin India smaller cost fund. HSBC small cap fund का है 38.22% एंड फिर Franklin India smaller cost fund का है 38.08%। और उसके बाद देखेंगे गाइस तो Bank of India small cap fund है, इसमें है 37.36% के अराउंड XIRR दिखा रहा है, तो ओवरऑल इसका भी बढ़िया है। फिर उसके बाद Canara Robeco small cap fund है, 35.78% XIRR दिखा रहा है इसका। फिर है guys Edelweiss small cap fund, इसका XIRR दिखा रहा है 35.75%। और then उसके बाद देखेंगे LIC MF small cap fund, इसका 35.32% का XIRR है, which is again very good. और फिर Invesco India small cap fund है 35.07 XIRR in last 5 years. So again guys ये काफ़ी अच्छे XIRR returns है। तो ओवरऑल अब बाकी आप लोग गाइज अपने लेवल पर और research करो इन्वेस्टमेंट करने से पहले।
research करो, then अपनी responsibility पे इन्वेस्टमेंट करो। ओके गाइज, और बाकी आप लोग में से कोई इन फंड में से ऑलरेडी इन्वेस्टमेंट कर रहा है तो गाइज कमेंट्स में बताना, तो मुझे भी और बाकी सबको भी एक आइडिया मिलेगा आप लोग को कितने टाइम में कितना रिटर्न्स मिल चुका है, तो वो भी बताएंगे तो हमें काफ़ी लाइक सबको एक आइडिया मिलेगा। थोड़ा आप चैनल का भी रिव्यू कर देते हैं। 4047 सब्सक्राइबर हो गए हैं गाइज। जो लोग ने वीडियो यहाँ तक देखा है और अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर लो। मैं ऐसे ही डेली बेस पे mutual fund portfolio related, stock portfolio related update देता हूँ। तो जो भी इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं या करने की सोच रहे हैं तो लॉन्ग टर्म पे गाइज एक प्रॉफिट, नेगेटिव, कंपाउंडिंग जो भी है एक आइडिया मिलते रहेगा। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो गाइज। और बाकी जो लोग ऑलरेडी सब्सक्राइब है गाइज, आप लोग इंस्टाग्राम, फेसबुक, व्हाट्सअप सब जगह शेयर कर दो गाइज। इतना तो गाइज मैं आप सब लोग से एक्सपेक्ट करता हूँ। तो और अभी बात करें गाइज वन डे इनकम कितना हो चुका है यूट्यूब का, और अब तक जून मंथ का तो दिखाता हूँ मैं आपको। आज जो लास्ट अपडेट आया है मुझे वो आया है 25 जून का $0.49। और जून मंथ का देखेंगे गाइज अब तक कितना हो चुका है टोटल, तो जून मंथ का हो चुका है $21.47। तो अभी $1 इक्वल्स टू कितना रुपीस चल रहा है करंट, तो उससे आप कन्वर्ट कर लेना तो एक आइडिया मिल जाएगा। अब बात करते हैं मेरे स्टॉक portfolio का, इसमें आज क्या हलचल है बताता हूँ। फिलहाल अभी आज दिखाऊं गाइज आपको, तो आज टोटल रिटर्न्स अब दिखा रहा है 3.11% के अराउंड, 36,535 रुपीज़ के अराउंड पॉजिटिव में दिखा रहा है। अब गाइज अप्रैल 12 से मैंने चालू किया था ये साल 2024 से, अप्रैल से किया हूँ तो ऑलमोस्ट अभी 2-2.5 महीना तक अराउंड हो चुका है। तो which is again अभी भी 3.11% का टोटल रिटर्न है। आज गाइज अगेन नेगेटिव में गया है 0.63%, तो अगेन 1320 रुपीज़ आज भी डाउन में गया है। बाकी देखते हैं गाइज, अभी तो जस्ट 2-2.5 महीना ही हुआ है अराउंड, तो अब देखते हैं। तो जब तक मैं होल्ड करता हूँ तो आपको इसमें भी अपडेट ऐसे ही देते रहूँगा। तो आपको एक स्टॉक का भी volatility up down positive negative आपको भी लाइक एक लॉन्ग टर्म पे एक एजुकेशन पर्पस के लिए लाइक एक आप आइडिया ले सकते हो। करते मेरे mutual fund का स्टॉक्स में जो मैं इन्वेस्टमेंट कर रहा हूँ। सो गाइज जैसे आपको पता है मैंने 3 गोल्स का बात किया था। फर्स्ट गोल मेरा गाइज 1 करोड़ अमाउंट का है, जो मैंने आपको बताया था स्टार्टिंग में भी, और हर वीडियो में बताता हूँ मैं आपको जैसे। और सेकंड गोल मेरा 20 लैक्स का, थर्ड गोल मेरा 1,60,000 का है। तो आज गाइज मैं एक और स्मॉल कैप फंड इसमें ऐड करूँगा। मैं आज प्लान कर रहा हूँ ये मैं ऐड करूँगा SBI small cap fund को। तो अभी ऐड करता हूँ मैं अमाउंट, आपको इन्वेस्टमेंट करता हूँ इसमें। SBI small cap fund का मैंने इन्वेस्टमेंट कर दिया है 500 रुपीज़ का, अभी किया हूँ। सो अब देखते हैं गाइज, 3 फंड इसमें भी रखेंगे। क्वांट में तो 1,60,000 का मेरा गोल रहेगा, बाकी उसमें आगे अमाउंट का गोल का अमाउंट बढ़ाना होगा मुझे, तो 1,60,000 से और बढ़ाना होगा तो वो भी मैं और भी उसके हिसाब से इन्वेस्टमेंट करूँगा, तो उसके लिए मेरा वो गोल रहेगा ही। बाकी 20 लैक्स का जो मेरा सेकंड गोल है उसमें निपॉन इंडिया स्मॉल कैप में और SBI small cap में डालते रहूँगा। बाकी आने वाले टाइम में अगर निपॉन में ही रखना है या SBI में सारा डालना है, जो भी है मैं सिचुएशन के हिसाब से आगे प्लान करूँगा कि SBI small cap में डालूँ या दोनों में बैलेंस रखूँ, या फिर से पूरा उठा के निपॉन में डाल दूँ या फिर निपॉन का पूरा उठा के SBI में डाल दूँ। तो जो भी रहेगा मैं आपको अपडेट देते रहूँगा। तो बट 20 लैक्स का जो मेरा गोल है उसमें मैं अभी फ़िलहाल और एक फंड ऐड कर रहा हूँ, SBI small cap fund. और आने वाले टाइम में अगर निपॉन से निकाल के मुझे अगर इसी में डालना होगा तो वो भी मैं आपको अपडेट कर दूंगा। इनका कमेंट है, you motivate me, thank you so much brother. ये कमेंट्स पढ़ के अच्छा लगा है ना। I hope आपने अच्छे फंड्स में या स्टॉक्स में जो भी आपने इन्वेस्टमेंट किया होगा अपने लेवल पे अच्छे से research करके अच्छे से responsibility से इन्वेस्टमेंट किया होगा। कमेंट है, sir Nippon India small cap stop lump sum investment, how you are keep investing in this fund, please advise. Brother मैंने इसका एक डेडिकेटेड वीडियो बनाया है how to do lump sum में निपॉन इंडिया स्मॉल कैप fund का, तो ये आप मेरा वीडियो लिस्ट में से जाके ये वीडियो देख लो, आपको I hope कुछ आइडिया मिल जाएगा उससे। वीडियो को यहीं पे एंड करता हूँ। एंड गाइज ऐसे ही चैनल को सपोर्ट दिखाओ, ज़्यादा दिखाओ गाइज कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन गाइज कम मत दिखाना। और गाइज ये साल 10,000 सब्सक्राइबर का टारगेट है, तो इतना तो गाइज मुझे रीच करने में आप लोग की सपोर्ट दिखाना। और बाकी एक चीज़ गाइज हमेशा करते रहना, अपना ख्याल रखना, ध्यान रखना। Bye and take care.